हे गाइस, देखो आज के डेट में बाज़ार में मतलब थोड़ा उठा पटक रहा है सर, और इसके पीछे क्या कारण है, क्या ऐसी बाज़ार के लिए खबर जो है नेगेटिव आई है जिसकी वजह से बाज़ार मतलब आ, मतलब बाज़ार के फेवर में नहीं है, जिसकी वजह से बाज़ार अगर देखो कहीं ना कहीं तो लगभग जो है अपसेट है, बाज़ार हैप्पी नहीं है सर चीज़ों को देखते हुए समझते हुए, क्योंकि बाज़ार के लिए आई है बड़ी ख़राब खबर सर, जिसकी वजह से Market को कभी उठा रहा पटक रहा उठा रहा पटक रहा। स्मॉल कैप मिड कैप में तो बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं सर जो गिरते हुए नजर आए हैं। तो सबसे बड़ी बात तो ये है सर कि जितने लोग फ्यूचर ऑप्शन ये सारी चीज़ें मतलब काइंड ऑफ ट्रेडिंग करते थे ना सर, उनके लिए बढ़ा दिया गया टैक्स बीस परसेंट कर दिया गया है सर। और जो इन्वेस्टर्स थे उनके लिए अगर आप देखोगे तो लगभग ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया है सर, ऐसा है। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट उनके लिए और ट्वेंटी परसेंट उनके लिए सर। तो इन्वेस्टर्स के लिए तो सर थोड़ा ठीक ही है, इन्वेस्टर्स के लिए चलो पहले दस परसेंट था, अभी लगभग two point five percent increase कर दिया सर, लेकिन इनके लिए सर पहले पंद्रह परसेंट था, अभी पाँच परसेंट इन्होंने इंक्रीज कर दिया, पाँच परसेंट इंक्रीज कर दिया। ये सर ट्रेडर को कंट्रोल में लाने के लिए। अब क्या हुआ कि लोग या तो कम ट्रेड करेंगे या तो फिर ट्रेड उतना ही करेंगे, पैसा ज़्यादा देंगे सर। तो ये Market को लगभग थोड़ा बहुत डिस्करेज करता है सर, और जानबूझ के ये लाया गया है ताकि जो है जितने भी ट्रेडर हैं उनको डिस्करेज करें। अब सर जो ट्रेडर है ना वो जितना ज़्यादा बाय करते हैं सेल करते हैं ना सर, उसकी वजह से लगभग बहुत सारे लोग पैसे कमाते हैं सर, ब्रोकर कमाते हैं, बड़े बड़े लोग कमाते हैं, बहुत सारे लोग कमाते हैं सर, लेकिन ये लोग नुकसान करते हैं जो आम, आम आदमी रहता है। उसके बाद सर दूसरी बड़ी खबर, लोग उम्मीद कर रहे थे कि रेल विकास निगम लिमिटेड या जितने भी रेलवे वाले स्टॉक हैं इनके लिए एक अच्छी खबर आएगी सर, रेलवे में अच्छी खबर आएगी, सरकार पक्का ध्यान देगी। लेकिन सरकार ने यहाँ पर कुछ नहीं बोला सर, एकदम व्हाइट पेपर की तरह सब लोग चुपचाप रहे सर, रेलवे सेक्टर के लिए कुछ खबर आया ही नहीं। अब लोग बोलेंगे फिर सर रेलवे वाले स्टॉक गिरे क्यों सर, यही तो प्रॉब्लम है, कुछ खबर ही नहीं आई। क्यों? क्योंकि सर रेलवे वाले को उम्मीद बहुत थे, बड़े बड़े ये होंगे वो होंगे, ऐसा होगा वैसा होगा, सर कुछ भी नहीं हुआ। उम्मीद तो सर मुझे भी था, बहुत उम्मीद था सर मुझे भी कि रेलवे में तो कुछ ना कुछ आ ही जाएगा भाई, आ ही जाएगा, आ ही जाएगा। तो ये जितने जितने बड़े बड़े होप थे सर, जितने भी बड़े बड़े होप ये लोग लगा के रखे थे कि कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ेगा, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ये होगा वो होगा, सर कुछ नहीं हुआ। और इसी के कारण सर सारे रेलवे वाले स्टॉक जो है पिटते हुए नजर आए सर, सारे रेलवे वाले देख सकते हो। I R C O N आपको बताया जा रहा है, I R F C, Jupiter आपको देखने को मिल जाएगा, आर वी एन मिल जाएगा, ओरिएंट आपको देखने को मिल जाएगा, रेलटेल आपको देखने को मिल जाएगा सर, सारे आर I T S आपको देखने को मिल जाएगा, I R C T C, Titagarh देखने को मिल जाएगा, ठीक है, मतलब कंटेनर कॉर्पोरेशन सर, सबके मतलब सारे के सारे आज पिटते हुए नजर आए हैं सर। कोई पाँच परसेंट टूटा है तो कोई दस परसेंट टूटा है तो कोई सात परसेंट आठ परसेंट टूटा है, मतलब भयंकर गिरावट आई है। तो Market को उम्मीद था कि रेलवे के लिए कुछ ना कुछ अच्छा होगा और लोग भी इसी तरीके से उम्मीद कर रहे थे। अब तो सर डिफेंस वाले लोगों के लिए भी सर बहुत बड़े बड़े मतलब अच्छी खबर देखने को मिल रहा था, ठीक है, अच्छी खबर देखने को मिल रहा था कि भाई डिफेंस में तो कुछ अच्छा अनाउंस होगा। तो डिफेंस में बोला गया है कि यहाँ पर देख सकते हो, बताया जा रहा सिग्निफिकेंट रिडक्शन, रिड्यूस किया जाएगा, घटा दिया जाएगा in the defence budget sir. Allocating बताया जा रहा 4.54 लाख करोड़ फाइनेंशियल ईयर 2025, बोला जा रहा था 6.21 लाख करोड़ का हो सकता था सर, जो कि लगभग बोला जा रहा था कि इतना हो सकता था announce in the interim budget just five month earlier बोला जा रहा था, लेकिन अब जो है इसको कट करके 5.45 रखा जाएगा सर।
मतलब इसमें से अब पैसे को कट किया जा रहा है। अब इसके वजह से सर जो जितने डिफेंस वाले कंपनियाँ हैं वो नाराज़ हैं। अब दो चार सेक्टर थे जैसे पावर वाले, रेलवे वाले, रिन्यूएबल वाले, डिफेंस वाले, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, लेकिन खबर ऐसी आ गई जिसकी वजह से लगभग जो है उनमें भी नाराज़गी नाराज़गी दिख रही है। हालांकि सर रिन्यूएबल एनर्जी के लिए भी उतनी बड़ी कुछ खास खुशखबरी नहीं आई जिसकी वजह से गिरावट देखने को मिला। और ये जो आपको बताया जरा सेंसेक्स और जहाँ जहाँ की निफ्टी दोनों देख सकते हो recover from the low end आपको बताया जा रहा ऑलमोस्ट फ्लैट है। और ये सर लगभग जो है एक अच्छा खासा देख सकते हो कि मतलब जो है गिरावट था, और ये केवल सर लगभग जो है टैक्स की वजह से था सर, ये केवल टैक्स की खबर की वजह से जैसे ही आया तो वहाँ पर गिरावट देखने को मिला सर ये। तो ये जो है सर देखिए आप लोग बोलेंगे सम, देखो समझा देता हूँ, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स को बढ़ाया गया, long term short term tax को बढ़ाया गया। आप लोग बोलेंगे भाई ये क्या तीन तीन टैक्स लगेंगे हमारे ऊपर, देखो ऐसा नहीं है। सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स का मतलब होता है सर ये एक नाम है, नाम का मतलब होता है सर क्या, ये एक नाम है security, security market sir, security market मतलब एक होता है स्टॉक मार्केट सर, ठीक है। कहने का मतलब होता है ये सिक्योर होते हैं सर, जो अनसिक्योर होते हैं वो सिक्योर होते हैं, जो सिक्योर होते हैं सर वो अनसिक्योर होते हैं। मतलब आप स्टॉक मार्केट में आप जैसे कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो, बॉन्ड्स, डिबेंचर, स्टॉक या किसी भी तरीके से किसी चीज़ को खरीदते हो तो इसको क्या बोलते हैं सर, सिक्योरिटी मार्केट इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है सिक्योरिटी मार्केट सर। अगर आप एफडी में इन्वेस्ट करते हो, लैंड में इन्वेस्ट करते हो या और किसी चीज़ में इन्वेस्ट करते हो तो इसको क्या बोलते हैं सर, ये सिक्योरिटी नहीं है, क्या है ये अनसिक्योर है सर। अनसिक्योर के मतलब ये अनसिक्योर है, एफडी मतलब सिक्योर होते हैं ना सर, होता है ना। तो कहने का मतलब है जो अनसिक्योर उसको सिक्योर बोलते हैं और जो सिक्योर है उसको अनसिक्योर बोलते हैं सर यहाँ पर। इस वजह से आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ये केवल एक नाम है सिक्योरिटी मार्केट। सिक्योरिटी मार्केट में शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दो चीज़ आती है, तो इन दोनों में सर इंक्रीज किया गया, फाइनली आपको यही लगेगा, ठीक है। इसको एसएसटी का मतलब होता है सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स सर, मतलब सिक्योरिटी मार्केट के अंदर जो ट्रांजेक्शन करते हो उसके ऊपर। और सर म्यूचुअल फंड के ऊपर भी मतलब तगड़ा टैक्स बढ़ा दिया गया, ट्वेंटी परसेंट तो सर आपको म्यूचुअल फंड में यही लग जाएगा, टी डी एस, टी डी एस आपको देना पड़ जाएगा सर। जहाँ पर बोला जा रहा है कि इंडिया में ये लगभग जो है एक सिग्निफिकेंट गिरावट देखने को मिला sir, 2.5% on budget day, budget day यहाँ पर आपको देखने को मिला सर, इतनी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली है। There was no major announcement, market के लिए कुछ खास इतना बड़ा अनाउंसमेंट नहीं था सर। कंपेरिजन किया जा रहा है 2020, 21, 22, जहाँ बोला जा रहा था 2021 में, यहाँ देख सकते हो मार्केट में बोला जा रहा है clocked significant gain 1.4% sir budget में। अब 2022 में तेजी देखने को मिला, 21 में ये देखने को मिला, 2024 में ऐसा नहीं देखने को मिला। तो ये हर बजट में कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहते हैं सर। तो ये सारे वो खबर थे जिसकी वजह से मार्केट में उठा पटक आपको देखने को मिला। और हाँ, म्यूचुअल फंड वाले और समझदार हो जाए सर, म्यूचुअल फंड वाले में आपको जो है टी डी एस बीस परसेंट पहले कट जाएगा। मतलब मान लेते हैं अगर आप लोगों ने एक लाख रुपया प्रॉफिट बुक किया है ना सर, एक लाख रुपया आपने प्रॉफिट किया है ना म्यूचुअल फंड में, तो वहाँ पर क्या होगा कि एक लाख रुपया अगर आपने प्रॉफिट बुक किया है तो सर आपको जो है आप केवल एटी थाउजेंड रुपीज़ ही निकाल सकते हो।
बोलेंगे सर मेरा तो एक लाख का प्रॉफिट था, बीस हज़ार रुपये कहाँ गया? तो सर सरकार ने वो टैक्स ले लिया। आप बोलेंगे सर सरकार ऐसे कैसे टैक्स ले सकती है? सिंपल सी चीज़ है सर, सरकार इसको एडवांस में टैक्स ले लेती है। आप अगर टैक्स फाइल करोगे तो ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ये जो है वहाँ पर जो प्रॉफिट लॉस होगी वो आपके पास आ जाएंगे, और अगर आप टैक्स फाइल नहीं करते हो तो सरकार वो एडवांस में कट करके रख लेगी। सिंपल सी चीज़ें हैं सर। तो म्यूचुअल फंड वाले भी समझ सावधान हो जाए। और ये भी एक म्यूचुअल फंड को भी थोड़ा डिस्करेज किया गया क्योंकि बहुत सारे लोग जो है एफडी में पैसा, एफडी में पैसा ना डाल के म्यूचुअल फंड में डाल रहे थे। और ये खबर भी सर कुछ दिन, कुछ पल पहले ही आया था, चार दिन पहले आया था। यहाँ देख सकते हो लोग डिपॉजिट नहीं कर रहे हैं सर, बैंक में नहीं कर रहे हैं। कहाँ डाल रहे हैं सब पैसा? कहीं ना कहीं सर म्यूचुअल फंड में या इन्वेस्टमेंट के थ्रू डाल रहे हैं सर लोग। और जो बैंक है वो इन्फॉर्मेशन दे देती है गवर्नमेंट को कि सर इतना पैसा वहाँ चला गया, हमारे पास नहीं आया करके, तो उस तरीके से। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलेगा सर, हर जगह ट्वेंटी रुपीज़। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में सर।